इस वीडियो में हम बात करेंगे गूगल और बिंक सर्च एंजिन्स की उनकी हिस्ट्री की वैसे तो इनकी हिस्ट्री बहुत लंबी है ये कुछ दो दहाईयों से गूगल एक्जिस्स करता है लेकिन वागत थोड़ी सी मुखत सी हिस्ट्री कुछ बेन पॉइंट्स में आपको बताना चाहूंगा ताके आप लोगं को आइडिया हो कि कैसे ये कंपनी स्टार्ट हुई तो कहां सक ये पहुँची तो गूगल का आइडिया जब स्टार्ट हुआ बेसिकली ये दो फांडर्स लेरी पेज और सरगे बरिन एक जुसरे उसे युनिवर्सटी में मिले और वहाँ से अच्छे दोस्त बन गे और इसने पिर एक एक समय लांच की लेकिन जब यह दोस्त बन के इनको अपने युनिवर्सटी की वेबसिय देकर असास हुआ ये तो हमें पता चल जाता है लेकिन सैंटफॉर्ट वेबसेट को कितनी वेबसेटें link कर रही हैं ये हमें पता नहीं जलता तो कोई ऐसा search engine होना चाहिए ये बता सके कि इस website को कितनी website लेबसेटें link कर रही हैं ताकि हम उसको धूंड सकें उसको देख सकें इस बन्यादी आइडिया से ये बात स्टार्ट हुई और उन्हेंने मिलकर एक सर्च एंजिन लाँच किया जो के 1996 में बैकरप के नाम से लाँच हुआ और बाद में इन्हेंने इसका नाम बैकरप से गूगल रख दिया गूगल बेसी के लिए एक मैथमाटिक में एक वर्ड है गूगल के नाम से जिसका मतलब यह है यह एक नंबर को रेप्रिज़्ट करता है जिसमें एक लगाने के बाद सौध इफाँ जीरो लगाने हैं सिफर लगाने हैं तो ये पूरे नमर को Google के नाम से कैलकुलेट किया जाता है उसके नाम को प्ले करते हुए उस साथ खेलते हुए इन्होंने अपना नाम ये रखा और 1997 में इसकी Google.com डुमें फर्स्ट टेम रिजिस्टर हुई लेकिन एक साल बाद इन्होंने अजा कमपनी रेजिस्टर करवाया खुद को और तकरीबन 1998 में ही सब्टेमबर में इन्होंने Google as a search engine लाँच कर दिया जब वेबसेट लाँच हुई गूगल के लेरी जो फांडर्स और लेरी पेज और सर्जी बरेन ने इसको बेचने की कोशिश की वो ना सिर्फ याहू के पास गए बर कि वो अल्टा विस्टा और जो कि उसके एक अच्छा से चिंजन था और एक साइट के पास भी गए या तक कि वो 750,000 डॉलर पे बिकने के लिए वो रेडी थे लेकिन किसी ना किसी तरह से Excite के CEO ने आके डील कैंसल कर दी जब उनको कुछ भी ना बना तो उन्होंने एक छोटे से आफिस से स्टार्ट किया किस तरह उन्होंने कहा कि जब चुके बिक नहीं रही तो उन्होंने इसको as a company लाँच किया और उस पे काम शुरू किया यह वो एक फोटो है जो पिछले जो इनकी अरली टीम जो के Google की बन्यादी शुरू में जो मेंबर्स थे यह उस टीम का एक हिस्सा है जो के आज इस दुनिया के एक तरह से सबसे बड़ी company के बीच में हैं या कोई लोग छोड़ गए है अच्छा 2005 में जैसे हमने पहले discuss किया कि गूगल ने वक्तन फ़कतन मुख्ली प्राइट्स लाँच की हैं इसी तरह से 2005 में गूगल ने Android लाँच किया, Google Maps लाँच किया, Google Analytics लाँच किया और आज यानि के लास्ट येर, 2017 में Google का जो टोटल रेविन्यू था वो एक सो नो बिलियन डॉलर का था और अब तक यह सबसे बड़ी internet company बन चुकी है, जो कि सिरफ internet नहीं बलके different products, different domains में भी अब penetrate कर रही है जो दूसरा वड़ा search engine है, वो बिंग है, जो Microsoft की product है, जैसे हमने बात की कि search engine आलमोस सब एक ही pattern पे, web threads को rank करते हैं, और उसके बाद उसको index करते हैं, लेकिन हम चुके Google को ज़्यादा focus करते हैं, उसकी वज़ाज यह है कि Google ज़्यादा माना जाता है, और clients भी जब हमें पैस एक market share रखता है, बिंग की भी एक importance है, तो बिंग search engine जब launch हुआ, इससे पहले MSN search engine, MSN के नाम से search engine exist करता था, जो बाद में live, Windows live के नाम से मशूर हुआ, फिर live search हुआ, लेकिन उनने बाद में, जून 12.06 में, उन्होंने इसका नाम बिंग रख दिया, और बिंग को एक नई पाड़क्ट तोड़ पर उनने launch किया, 12.12 में उन्होंने याहू की साथ merger करके, याहू की search on कर ली, याहू search engine अब as a search engine primarily नहीं exist करता, बिंग जाद तर याहू की search power करता है, और इस वक्त बिंग का जो है share market में, तकरीबएं 20.9% calculate किया जाता है, जो कि USA में figures हैं, बाकी जोग एक दूसरा बड़ा search engine माना जाता है, अगर आप search engine optimization के perspective से देखें, तो Google नमबर वन पे है, और Bing नमबर टू पे है, और दोनों ही almost बेतर हैं क्योंकि ultimately हमें traffic चाहिए, हम जब अब search engine optimization की बात करेंगे इस course में, हम almost focus हमारे अधादा Google के ओपर होगा, लेकिन हम कोशिश जहाबर जरूरत पड़ी, वहाबर हम Bing को भी include करें